हेलो फ्रेंड्स, bihar STET में अगर दो लोग समान मार्क्स लाते हैं तो फिर उनका क्या होगा, फिर उनका मेरिट लिस्ट में कौन ऊपर जाएगा कौन नीचे आएगा। मैंने अपने सर्वे में भी देखा है कि काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनके एक समान मार्क्स आ रहे हैं। खास करके जैसे ही ये स्कोर तिरानवे बिरानवे के नीचे जाता है तो इक्यानवे लाने वाले बहुत लोग हैं, नब्बे वाले बहुत हैं, तिरासी चौरासी पचासी वाले बहुत लोग हैं। तो वैसे कंडीशन में सेम मार्क्स लाने वाले का क्या होगा, कुछ लोगों ने पूछा भी था, पर असल में इसका जवाब नोटिफिकेशन में ही था। और नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप ऊपर वाला अगर जो तीन चार लाइन है उसको अगर पढ़ें तो उसमें ये क्लियरली लिखा हुआ है कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 में न्यूनतम उत्तीर्णांक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों का उच्च प्राप्तांक से न्यून प्राप्तांक के क्रम में शिक्षा विभाग बिहार पटना विषयवार एवं कोटिवार पद का विवरण उपलब्ध कराए जाने के बाद कुल पद के बराबर अभ्यर्थियों का विषयवार एवं कोटिवार मेगा सूची तैयार किया जाएगा। मतलब नोटिफिकेशन में क्लियर था कि मार्क्स बेसिस पर होगा। नीचे क्या कुछ लिखा हुआ है, उक्त परि, उक्त परीक्षा में समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में से अधिक उम्र वाले अभ्यर्थियों को अधिक मान देते हुए मेगा सूची में ऊपर लाया जाएगा। सबसे अधिक एज जिसका उसका ऊपर जाएगा। समान प्राप्तांक समान जन्म होने पर भी अगर डेट ऑफ बर्थ भी सेम है तो फिर देखा जाएगा कि जो बीए में या एमए में मतलब ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में नंबर किसका अधिक है, ठीक है, वो भी हो गया। अगर वो भी मान ले कोइंसिडेंस सेम हो जाता है, डेट ऑफ बर्थ भी सेम हो जाता है और डिग्री या पीजी में पोस्ट ग्रेजुएशन में मार्क्स भी सेम हो जाता है, तो फिर अल्फ़ाबेटिकली होगा, ठीक है। वैसे मैं बताऊं कि दूसरे या तीसरे कंडीशन की नौबत ही नहीं आएगी, जिनका भी सेम नंबर आएगा वो पहले ही कंडीशन में निपट जाएंगे। तो मतलब कहने का ये मतलब कि मान लीजिए कि अगर पूरा छब्बीस सौ तिहत्तर पे कट ऑफ आता है, तो अगर मान लें थोड़ी देर के लिए कि पचासी कट ऑफ जा रहा है, तो हो सकता है कि पचासी वाले जो कम उम्र के हों वो ना सेलेक्ट हों, लेकिन पचासी वाले कुछ ऐसे भी हों जिनका एज ज़्यादा हो वो सिलेक्ट हो जाए। तो यहाँ पर एज हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स को मेरिट लिस्ट में ले आएगा और एज कुछ स्टूडेंट्स को मेरिट लिस्ट से बाहर कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो ये थी अभी का जो इसको मैं नोटिफिकेशन में देखा। बाकी दोस्तों कल मेल कैंपेन चलाने का हम लोग सोच रहे हैं, तो कल के वीडियो में या शाम को एक और वीडियो डालेंगे, उसमें आपको मेल कैंपेन कहाँ कहाँ चलाना है उसको बताएंगे। अभी लगे रहना, इसमें कोशिश करना बहुत ज़रूरी है, बहुत क्रूशियल टाइम है। एक बार रिजल्ट निकल गया या सरकार ने अगला कोई एक्शन ले लिया, उसके बाद फिर कुछ भी करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए प्लीज़ जुड़े रहिए। और आज ट्विटर में बहुत सारे लोगों ने भाग लिया और लोगों को बोलिए भाग लेने के लिए, ठीक है दोस्तों। बाकी जो भी अपडेट आया एस टी के रिगार्डिंग चैनल पर आ जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.